असलाम अलेकम दिरिज बिल्द जीव लामार सलीम इन यू ब्यूटिफल फीपल यू और वाचिंग में आप वाचिंग यू दोस्तों मुझे पता है मैं तो पर करना हूं मैंने चुचा क्यों एंगल चेंज कर ले जाया क्योंकि मेरे रूम में काफी एंगल में चेंज किये त यू आने के आने के अपनी वीडियो को तोड़े से बेतर बनाने के लिए जब हम किसी ₹क से या फून प्रकर जो बोरक करते हैं तो उसमें पिछी के प्रहूर बहुत ज़़िकर बहुत ज्यादा हाते है तो ऐस करसकता है इसके बहुत बटे-बटे-बटे सब्सक्यान आप आपको तोड़ा सर्च करना पड़ेगा तो आज मैं आपकी लेक तरीकर लेकर रहा हूं तोड़ा सा वीडियो लेंग ती है में जानता हूं लेकिन इसे आपको बहुत वाइद होगा आपकी जिदनी भी वीडियो जे आप उन सब में अपनी वाइस जो पीछे आ रही है वो रि आप अपने मुबाइल में ही तो आप उसके अंदर किया है कि अपनी जो नवाइस है पीछे की बेग्राउन वाइस है वो खादम कर सकते हैं एक सोफ़वेर है जो कि PC में स्रिमार हो तो बहुत अच्छा है ओड़ा सेडी लेकिन मैं आप सो उससे भी बेतर बताऊंगा जो आ तो नो दो आप कसे करें किसे करने हैं अब ही सकते हैं मैक से रिकोड निकर अपने फोन आपने वीडियो आपने शूट किये दोस्तों आपको वह सलेट कर दीने मिसाल के दूर पर मैंने यहां पर आप देख सकते हैं इसका मैं एक इलिट कर लेता हूं अभी जो मेरी आवाज आ रही है वो शायद आपको तोड़ सी पीछे पे ग्राउंड वाई से उसको हम चिटके में यूडियो खलम कर देंगे तो चले शूट करनी है उसके अंदर जो कट आई पड़ा है आपको करनी है ट्रिम करना है स्प्लिट करना है सब्सक्त मैं यहां से चलते हैं आपने MP3 वीडियो की तरफ इस यही पे कर देना है और फिर इसे वीडियो को आपको एक्सपोर पर करना और कुछ सिप इसको डेयरक्ली अक्सपोर्ट कर दे ना जब यह export हो जाए दोस्तों फिर आप चलेंगे अपने MP3 video converter की तरफ इस वीडियो का हम convert करेंगे पिर हम इसको लेक्सिस आर्डियोटिटर में वहां से हम स्की इनवाइस जो है वह रिड्यूस कर देंगे दोस्तों तो चलते हैं आपने MP3 converter की तरफ और यहां पर आपको यह download कर पर यह यहार वहां से उटा लो कोई मसला नहीं तो आपको यहां पर select कर देना है जहां कई भी आपकी फाइल है जो आपने भी एक्सपोर्ट किये वो वीडियो वो आपको select कर देंगे दोस्तों मिसाल के जबर मेरी यह वीडियो भी मैंने इंपोर्ट किये एक्सपोर्ट किय देना है अगर इस नाम से आप सेफ करना चाहते हैं तो इस नाम से यह फाइल इस फोल्टर में सेफ हो जाएगा तो आप पर start हो जाएगा और जहांबे convert start हो जाए तो पिर हम जाएंगे अपने Lexis Audio Auditor की तरफ दुस्तों तो चलते हैं अभी अपनी Lexis Audio Auditor की तरफ So friends, अभी हम आचुके आपने Audio Auditor की तरफ जिसका नाम है Lexis Audio Auditor आपको simply कुछ करना नहीं दो आपको यहां पे अपनी open कर देनी जो भी file है आपकी वह आपको यहां पर open कर देनी है मिसाल के तरफ पर मेरी जो file है, वह यहां पर मेरे पास available है So friends, जो मेरी file है, वह है मैं इसको select करता हूँ और इसको open कर दाता हूँ दोस्तों जब यहां पर इस तरह और आपको इस तफ़ा एक दफ़ा इसको सुनाता हूं आपको अभी जो मेरी आवाज आ रही है वो शाहिद आपको तो इसे को हम यहने की एजिन करेंगे इसको जो पीछे बेग्राउं वाई से उसको हम चिटके में यह ख़लब कर देंगे तो चले इस सु फ्रेंड्स तो यहां एक और को सिंपली कर-na किया को इ culpable आना है दूस्तो यह तीन डूट आपको औठी कर ना हो और आपको सिंपली यहां पर एक्ट पर आना है उसलों यहां पर बहुत सरे इक्साजटी पिर झाक्टे आक और रिफपर्स कर सकते हैं चेंज्ड वो सिफ applied देना है apply देना है अप्लाइदा रभाइए के बाद दूस तरह कुछ converting और गी और आपके जो नोई से वह तो दोरा से खतम हो जाएगी हमें एक दफ़ा नगी हमें दो दोफा करना है तो हम इसको दोफा करने हैं यहां पर ताकि आच्छे से हमारा जो नोई से दोस्त दोस्तों अगर आपका यहां पर M4A है तो हमें चाहिए MP3 में लेकिन कायन मास्टर सिर्फ MP3 यानि के सपोर्ट करते अगर हम यहां पर M4A की फाइल सपोर्ट नहीं करता अगर हम यहां पर M4A की फाइल में सेफ कर देंगे और फिर हम प्लेशर से एक एप डाउनलोड करेंगे M4A to MP3 कनवर्टर और फिर वहां से हम इसको MP3 में कनवर्ट करके अपने कायन मास्टर में ले जाएंगे भई इसको कहते है जुगार तो चलते हैं अपने उस फाइल की तरफ तो दस्तों मुझे अपनी फाइल मिली कि इसको हमने बीवी के नाम सेफ करता हूं इसको मैं ऑके कर देता हूं करना कि आपको कुछ नहीं करता हैं यहां पे आप देख सकते हैं convert to MP3 इस option पर आपको क्लिक कर देना है और जो भी नाम देना है यही नाम देना है तो आप इसी नाम से इसको सेफ पर देंगे मैं इसको वी वी भी लगा लेता हूं कर लेता हुब और इसको आपको ओके करते हैं और या पर conferdin हो जाएगा तो आपकी जोगी यह प्रोड हो जाएगी पिर चलते हैं han Ban送ह की तरफ और इसको हम यहाँ पर आपको दबा देना है extract audio और क्लिक कर देना है extract audio के जब इसके नीचे यह अलेदा हो जाए इसके ओपर click करना है और पर इसको आपको delete कर देना है यहाँ से delete करना के बार दोस्तों आपको audio पर select कर देना है और जो फाइल हमने सेफ की थे जो कि हमने से अन्वाइस हटा दिया था हम वहाँ चलेंगे उस फाइल को उठाएंगे दोस्तों यहां पर करना के बार गृट करना के बादेने और यहां यहां पे अब आपका वायस जो पीछे के वह रिमूव हो छुकिए हो मैं आपको प्ले कर तो देख साथ है जस्तो हमारा जो 29 था पिछे का वो का फ्विएचर से रिमूव हो चुका है तो इसको आप यूज़ करें लास्मी यूज़ करें दोस्तों बहुत बहुत बैदरीन एप है और पस यह दी मेरे आज़की वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रियों आपने सब्सक्राइब कर लिया होगा अगर आप चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब का बटन लाजमी दबाए साथ में अबिल आइकन को भी दबाए ताके मेरी हर वीडियो आपकी खिद्मत में हाजिर हो तो आज के लिए मुझे इजादत दीजिए आपका मेरबान खद